रगुनाथाया नाथाया पीताया पतिये नमः स्री रामलला भग्वान के भारत माता के सर्यू माता के सर्यू माता के जैजै सीता राम राम उत्सो के आज के स्कारिक्रम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोक्प्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आधनिया स्री नरेंद्र मोदे जे रास्तिय स्वयम सिवक संग के मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवत जी प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जी सिराम जन्भोमी तीर्थ छेत्र न्यास के अध्यक्स पूज्य महंत निर्थ गोपाल दास जी सिराम जन्भोमी तीर्थ छेत्र न्यास के कोसा ध्यक्स पूज्य स्वामी गोविंद देव गिरी जी महा सचिव सम्माने सी चंपत राय जी देश के कोने कोने से हाँ पर पधारे पूज्य संतजन अपने अपने छेत्र के नेत्रत देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामज सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अब इनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे रास्तिय स्यम सिवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवज जी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अबिनंदन करता हूँ प्रवु रामलला के भव्य दिव्य और नब्य धामे बजार विराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांद आज के इस सर्चिर प्रतिक्सित मौके पर अंतरमन में भावने कुछ ऐसी है क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है भाविबोर है भाविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज इस एतियासिक और त्यंत पावन असर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्या धाम है हर मार्ग से राम जन भूमी की और आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आँख हरस और संतोस के आंसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आगये हैं आज रगुनंदन राघाव रामलला हमारे हिर्दे के भाउं से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर रामभक्त के हिर्दे में प्रसंता है, गर्व है और संतोस के भाउ है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिकसाती भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधुरी कामला लिए इस धराधाम से साकेद धाम में लीन हो गई किन्तों प्रतिक्सा और संघर्ष का करम सतच जारी रहा सिराम जन्भू में संभूत विश्व में पहला ऐसा नूठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संकेग समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्तली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो। संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहुंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने, जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दतिसे उपर उठकरके, रामकाज के लिए स्वयम को सर्ग किया, अंततह वसुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है, आज आत्मा प्रहुलित है, इस बात से, कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था, संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की, इस समाप्ति के लिए, और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री, से नरेंद्र मोदी जी का हिर्दै से आभार और अविनंदन, माने प्रधान मंत्री जी, 2014, मैं आपके आगमन के साथी भारतिय जन्मानस कह उठा था, कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, कि अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से, राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, और लौकिक छवी है, हमारे प्रभु की, बिल्कुल वेसे ही, जैसे तुलसी दाश्जी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम, धन्य है वस सिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है, बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूजे संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरण हो रहा है, आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी, जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भूम उक्तिक्यवक में अपनी आहुति दे चुकी है, उनकी पावन इस मिर्थियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ, सिराम जन्भूम में महा यग्यन केवल सनातनास्ता और विस्वास की परिक्सा का काल रहा, बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए, राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धुवा है, सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख, अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है, भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं और उससे भी बड़भागी हैं वो जिन्होंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया, वो सद्यों तक अभी सिप्त थी, उपेक्सित रही, सुन्योजित क्रिसकार जेलती रही, अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलित होती रही, चोटिल होती रही, किन्तुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है, और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा, लेकिन हर ए और आज देखिए, पुरी दुनिया, अयोध्या के वैभव को निभार रही है, हर कोई अयोध्या आने कौतुर है, आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभव उतर आया है, दिख रहा है, यह धर्मनगरी, विश्व की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में दिब्बे और भब्बे योध्या का साकसातकार कर रहा है, आज जी सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है, वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प, इच्छा सक्ते और दूर दृस्ता के बिना संभव नहीं था, कुछ वर से पहले एक कल चलेंगे, ऐोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी, लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियाश से आज, आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है, सांस्कृतिक आयोध्या, आयुस्मान आयोध्या, स्वच्छ आयोध्या, सक्सम आयोध्या, सुरम्य आयोध्या, सुगम्य आयोध्या, दिव्य आयोध्या और भव्य योध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेंड परंप्रा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेंड वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भुष्यकी जर्वतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मौक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रयटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है ये एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है ये उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन मेंगिकार किया गया है ये लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिव्य दिपोत्सो नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम लिला की प्राण प्रतिष्ठा का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है सिर्वाम जन्भुई मंदिर की एस्थापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुस्थान है यह राश्ट मंदिर है निसंदे सिर्वाम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिष्था राश्टि यह गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निश्चिंत रहिए पर वो राम की किर्पा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कोई बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़ड़ा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोटसो रामोटसो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लला का बिराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहिप समरत समाज का दियोतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भूई मंदिर के सपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिर्राम जन्भूमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादी कारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिये प्रधान मंत्री जी, आदरिये सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महान भावों का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वाकत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्ध की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज की स्रामत्सो के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाणी को बिराम देता हूँ जाजे सिताराम